Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं आपके लिए ना फिर से जो थालपोश लेके आई हूँ वो मैं एप्पल वाला लेके आई हूँ। ये एकदम एप्पल जैसा ही लगता है और देखने में बहुत सुंदर लगता है। तो चलिए बिना देर किए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो पहले हम इसमें ना ये वाइट वाली ऊन यूज़ करेंगे। ये टू प्लाई की वूल है और मैंने 2.75 mm का ये crochet लिया है, ठीक है। तो इसे बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, देखिए इस तरह से ना इसमें एक नॉट लगा देंगे, ठीक है। फिर एक दो तीन चार पाँच छः चैन लेंगे और ये देखिए लास्ट वाली चैन में डाल के इसे यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। फिर हम इसमें एक दो तीन चार सॉरी तीन चैन लेंगे और यहाँ पे एक डबल crochet, ये दो तीन चार पाँच, ऐसे ही हम यहाँ पे ना हमने जैसे छः चैन ली थी तो हम बारह डबल crochet लेंगे। तो बारह डबल crochet बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने ना बारह डबल crochet इसमें बना लिए हैं। अब हम इसमें ना यही चैन में डाल के इसे ज्वाइन कर देंगे। फिर एक दो तीन चैन लेंगे और ये फर्स्ट वाली चैन में डाल के एक डबल crochet और फिर इसी में डालेंगे एक और डबल crochet. यानी कि जैसे हमने है ना एक एक चैन में हमें दो दो डबल crochet बनाने हैं इस तरह से, ठीक है। तो ऐसे ही पूरे में हम कर लेंगे, यानी कि जैसे ये बारह है तो चौबीस डबल crochet होंगे। तो ये देखिए हमारा पूरा ये बन गया। अब हम इसे यहीं पे डाल के इसे जॉइंट कर देंगे चैन में। फिर से हम तीन चैन लेंगे और ये देखिए फर्स्ट वाली चैन में डाल के एक डबल crochet, फिर सेकंड वाली चैन में डालेंगे, इसमें हम दो डबल crochet बनाएंगे, फिर उससे आगे वाली चैन में एक डबल crochet, फिर उससे आगे वाली चैन में हम दो डबल crochet बनाएंगे। तो ऐसे ही हम ये पूरी की पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो पूरी लाइन कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ। ये देखिए हमारी ये लाइन पूरी कंप्लीट हो गई। अब हम इसे ना यहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे। उसके बाद में फिर से तीन चैन लेंगे। फर्स्ट वाली चैन में एक डबल crochet, फिर उससे आगे वाली में एक डबल crochet और फिर उससे आगे वाली चैन में हमें दो डबल crochet बनाने इस तरह से। फिर उससे आगे एक डबल crochet, फिर से एक डबल crochet और इससे आगे वाली चैन में हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। यानी कि दो बार हमें एक एक डबल क्रोशिया बनाना है और फिर उससे आगे हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो इसी तरह से है ना ये हमें लाइन पूरी कंप्लीट करनी है। और इसी तरह से है ना अगर आपको ये और बड़ा बनाना है तो जैसे हमने ये दो करे हैं, देखिए पहले दो डबल क्रोशिया, फिर दो अलग अलग, ऐसे ही इन दो के ऊपर तीन करेंगे, तीन के ऊपर चार करेंगे, चार के ऊपर पाँच करेंगे, ऐसे ही हम पहले ऐसे ही बनाते जाएँगे। जैसे दो डबल क्रोशिया, फिर उससे आगे वाले में करेंगे तीन डबल क्रोशिया एक एक चैन में, और फिर दो डबल क्रोशिया। तो इस तरह से ना हम इसमें ना बढ़ाते जाएँगे, ठीक है। जितना बड़ा हमें करना है उतना बड़ा हम कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी ये यहाँ तक है ना इसी तरह से कंप्लीट हो गया। अब हम इसे ज्वाइन करेंगे और इसे ना मुझे इतना ही बनाना है, क्योंकि मुझे इसमें अभी आपको मैं बताऊंगी मुझे क्या करना है। अगर आपको है ना बहुत बड़ा वाला थालपोश बनाना है, क्योंकि इतने बनाने पे ये इतना बड़ा बैठेगा, इसके ऊपर अभी एप्पल बनेंगे तो इतना हो जाएगा। अगर आपको है ना इतना बड़ा, मतलब साइज में काफ़ी बड़ा बनाना है, जैसे है ना ये वाला यहाँ तक आएगा और आपको चाहिए इतना बड़ा, तो आप इसमें ना वाइट ऊन, वाइट से ही और भी लाइनें बना लीजिए जैसे मैंने आपको बताया है। और इसी तरह से आप बढ़ाते हुए बनाएंगे ना, एक एक फंदा बढ़ाते हुए बनाएंगे, मतलब जैसे इसमें ना दो डबल क्रोशिया अलग अलग चेन में बनाए, फिर दो, फिर ये दो, एक दो, फिर ये दो एक में, ऐसे ही पहले दो बनाइए, फिर अगली वाली चैन में एक दो तीन बनाइए, फिर उससे अगले वाली चैन में दो डबल क्रोशिया बनाइए। तो इसी तरह से आप बनाते जाएंगे ना तो इसमें बिल्कुल झोल नहीं आएगा और बहुत अच्छे से ये बनेगा। तो अब मैं इसमें ना ग्रीन वाली ऊन ज्वाइंट कर देती हूँ। और अगर आपको है ना ऐसा लगता है झोल आता है तो मैं आपको अपना है ना दूसरे वाला थालपोश दिखा देती हूँ। इसका लिंक भी आपको है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से देख लीजिए। तो ये मैंने देखिए इससे काफ़ी बड़ा बनाया है, ये देखिए आप देख भी सकते हैं काफ़ी बड़ा बनाया है और सेम प्रोसीजर से ही मैंने ये बनाया है। तो आप इस तरह से ना बिल्कुल झोल नहीं आया था इसमें और काफ़ी अच्छे से ये बन गया था, तो आप इस तरह से बना सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ के बाद है ना अब हम इसमें ना ग्रीन वाली ऊन ज्वाइंट करते हैं। तो इसके लिए हम पहले क्या करेंगे, इसमें नॉट लगा लेंगे। नॉट लगाने के बाद ये इसमें से निकाल लेंगे और इस ऊन को हम कट कर देंगे अब ये वाइट वाली को यहीं पे, ठीक है। और ये देखिए इसमें हम क्या करेंगे, एक दो तीन, तीन चैन लेंगे, एक चैन यहाँ पे छोड़ेंगे और इससे अगले वाली चैन में डाल के हमें ये देखिए एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, फिर एक दो तीन चैन और यहीं पे डाल के हमें फिर से दो डबल क्रोशिया बनाने हैं, ठीक है, इस तरह से। फिर एक, दो, तीन चैन लेंगे और यहाँ पे हम एक, दो दो चैन छोड़ेंगे और थर्ड वाले में डाल के हम यहाँ पे एक सिंपल क्रोशिया इस तरह से बनाएँगे। फिर एक, दो, तीन चैन लेंगे और यहाँ पे एक, दो दो चैन छोड़ के और ये थर्ड वाले में डाल के हम एक डबल क्रोशिया, ये दो, फिर एक, दो, तीन तीन चैन और फिर से यहाँ पे दो डबल क्रोशिया इस तरह से, ठीक है। फिर से तीन चैन लेंगे और एक, दो दो चैन छोड़ के थर्ड वाले में डालेंगे और इसे एक सिंपल क्रोशिया, फिर से तीन चैन और एक, दो दो चैन छोड़ के थर्ड वाले में डाल के ये फिर से इसी तरह से बनाना है। तो ऐसे ही हमें ना ये पूरे में बना लेना है। तो पूरे में बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने ये ना पूरे में बना लिया है। ये देखिए अब हमें क्या करना है, ये यहीं पे डाल के एक सिंपल क्रोशिया बनाएंगे और ये यहाँ पे अब हम इसे यहीं पे छोड़ देंगे और ये रेड वाली ऊन को इसमें जॉइंट करेंगे। तो जॉइंट करने के लिए हम क्या करेंगे, ये देखिए जॉइंट कर लिया, ग्रीन वाली ऊन को हम इस तरह से खींच लेंगे और इसमें एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे और जो ये दोनों डबल क्रोशिया के बीच में ये वाली चैन है इसमें डाल के हम एक डबल क्रोशिया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ, हम नौ डबल क्रोशिया इसमें बना लेंगे। फिर हम इसमें एक, दो, तीन चैन लेंगे और जो ये सिंपल क्रोशिया बनाया था इसी में डाल के हम एक सिंपल क्रोशिया बना लेंगे। फिर एक, दो, तीन चैन लेंगे और इसमें डाल के फिर से नौ डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से, ठीक है। नौ डबल क्रोशिया बनाने के बाद फिर यहाँ पे ज्वाइन करेंगे सिंपल क्रोशिया से और फिर यहाँ पे नौ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो उसी तरह से ना हमें ये पूरा का पूरा बनाना है। तो ये पूरा बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए नौ डबल क्रोशिया हो गए इसमें। फिर से एक, दो, तीन चैन, यहीं पे स्लिप स्टिच, फिर से तीन चैन और यहाँ पे फिर से नो डबल क्रोशिया। ठीक है, तो अब आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा कि हमें ये कैसे बनाना है। तो पूरा बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने ना पूरा का पूरा ये कंप्लीट कर लिया है और अब हम इसी में डाल के ये तीन चैन लेके इसे यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, फिर से एक दो तीन, तीन चैन लेनी है और ये देखिए इस तरह से सबसे इधर ही लेके एक डबल क्रोशिया, फिर अगली चैन में एक डबल क्रोशिया, हर एक चैन में हमें एक एक डबल क्रोशिया बनाना है। ठीक है, ये देखिए कुछ इस तरह से। ये देखिए सब में एक एक हो गया और एक हमें ये लास्ट में जहाँ पे हमने क्रोशिया किया था ना वहाँ पे बनाना है। तो ये देखिए जैसे हमारे ये नौ डबल क्रोशिया थे उसके ऊपर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस हमारे डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब हम देखिए यहाँ पे कोई चैन नहीं लेनी है, आगे वाले में इसी तरह से ले जाएंगे और यहाँ पे भी नौ के ऊपर हमें दस डबल क्रोशिया बना लेनी है। ये देखिए कुछ इस तरह से। ठीक है, तो ऐसे ही हमें ये पूरा का पूरा कंप्लीट करना है। ये हम बना रहे हैं ना सेम एक एक डबल क्रोशिया एक एक चेन में। ये देखिए अब ये हम लास्ट में यहाँ पे आ गए, यहाँ पे भी हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से और फिर बिना चैन लिए फिर से एक एक डबल क्रोशिया बनाना शुरू कर देंगे। तो ये देखिए हमारा कुछ इस तरह का बनेगा। तो ये पूरे में ऐसे ही कर लेंगे। तो ये देखिए ये यहाँ तक हो गया। अब हम इसे भी यहाँ पे इधर डाल के यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। ये देखिए इस तरह से पूरा ज्वाइंट हो गया। अब हमें क्या करना है, एक, ये दो, ये तीन, तीन चैन लेंगे और एक चैन में हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं इस तरह से। एक में दो बनाने हैं, एक में एक बनाना है, फिर एक में दो बनाने हैं, फिर एक में एक बनाना है। ठीक है, फिर अगले वाले में हम दो बनाएँगे। फिर उससे आगे वाले में हम एक बनाएँगे, फिर उससे आगे वाले में हम दो बनाएँगे। तो ये इस तरह से है ना, हमें ये पूरा का पूरा बनाना है। ठीक है? ये ध्यान रखना है कि इस तरह से हमें बनाना है। तो यहाँ पे हमारे दो बन गए और ये देखिए, ये जो बीच वाला है, इस पे भी हमें एक, ये देखिए यहाँ पे एक आया था तो एक बनाना है, अगर यहाँ पे दो आते तो दो बनाने हैं। तो एक चैन में हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं और एक चैन में हमें एक डबल क्रोशिया बनाना है। और उसी तरह से है ना हमें ये पूरी की पूरी लाइन कंप्लीट करनी है। ठीक है, आपको समझ आ गया? देखिए इस तरह से ना ये पूरी लाइन हम कंप्लीट करेंगे, फिर पूरी करके फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा ये यहाँ तक हो गया। अब हम इसे यहीं पे इस तरह से जॉइंट कर देंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, देखिए ये जॉइंट हो गया। इसके बाद हमें ना यहाँ पे कोई चैन नहीं लेनी है, बस एक दो तीन, तीन छोड़ के और ये फोर्थ वाले में डाल के हमें एक डबल क्रोशिया बनाना है। ये दो तीन चार पाँच छ सात, ये आठ नौ और ये दस। हमने दस डबल क्रोशिया यहाँ पे बनाने हैं। उसके बाद में हमने फिर से देखिए इसमें हमने डबल क्रोशिया बनाया, एक दो तीन, ये छोड़ देने हैं और फोर्थ वाले में डाल के इसे सिंपल क्रोशिया से इस तरह से ज्वाइंट कर देना है। ठीक है, उसके बाद में फिर से लेना है। देखिए हमने ज्वाइन किया एक दो तीन छोड़ के और ये हाँ ये देखिए हमें यहाँ पे ना भी ऐसे ही, ये देखिए जिसमें हमने ज्वाइन किया वो हो गया एक दो तीन छोड़ के और ये फोर्थ वाले में डाल के इसे ज्वाइंट करना है और डबल क्रोशिया बनाते जाना है। और यहाँ पे भी हमें जो बनाने हैं वो दस डबल क्रोशिया ही बनाने हैं। ठीक है, तो दस डबल क्रोशिया बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने फिर से दस बना लिए और एक दो तीन छोड़ के ये फोर्थ वाले में डाल के हमें इसे ज्वाइंट करना है। ठीक है, ये देखिए ये हमारा बन गया, इस तरह से ये हमारा बन गया है। उसके बाद में हम फिर से एक दो तीन छोड़ेंगे और फोर्थ वाले में डाल के हम फिर से दस डबल क्रोशिया बनाएंगे।
और ऐसे ही जैसे हमने इधर बनाया है सेम वैसे ही हमें इधर भी बनाना है, ठीक है। ऐसे ही हम पूरे में ये बनाते जाएंगे, इसमें कुछ अलग नहीं है। सेम हमें ना दस डबल क्रोशिया बनाने हैं और ये इधर ज्वाइंट कर देना है, तीन छोड़ के, एक दो तीन चैन छोड़ के ज्वाइंट कर देना है। फिर ना दस डबल क्रोशिया बनाने हैं और फिर यहाँ पे ज्वाइन कर देना है। तो इसी तरह से ना हमें ये पूरा का पूरा बनाना है। फिर पूरा बना के फिर दिखाती हूँ मैं आपको। आपको मैं एक चीज़ और दिखा दूँ, थोड़ा पास से दिखाऊंगी तभी आपको समझ आएगा, क्योंकि हम इसे है ना एप्पल बना रहे हैं, ठीक है। तो ये जो हमारा दूसरे वाला कर्व आएगा ना, वो हमें जो ज्वाइन करना है वो जहाँ पे यहाँ पे जगह है ना ये वाली, इसी के ऊपर यहाँ पे ज्वाइंट होना चाहिए। इसे हमें इधर उधर नहीं करना है। और जिस हिसाब से मैंने तुम्हें बताया है ना कि ये तीन छोड़ के तभी हमें ज्वाइन करना है, उस हिसाब से ना ये बिल्कुल परफेक्टली बैठेगा और इसमें ना अच्छे से लुक आएगा। तो ये देखिए, अगर हम इसमें ये और ये चीज़ ना देखें तो आप खुद देख सकते हैं कि एप्पल की शेप बननी शुरू हो गई है। अभी ये आगे और बनाएंगे तो ये और अच्छे से दिखाई देगी, ठीक है। तो ये इस तरह से ना हमें बनाना है। मैंने आपको समझा दिया है, क्योंकि कोई बार है ना कोई ये गिनने में गलती कर देता है तो वो आपकी शेप ही खराब हो जाएगी और आपका है ना डिज़ाइन खराब हो जाएगा। तो इसी तरह से है ना जैसे मैंने सेम बनाया है वैसे ही आपको ये पूरा का पूरा बनाना है।
तो ये देखिए लास्ट तक हमने
पूरे में यही कर लिया है और ये जहाँ से हमने शुरू किया था वहीं पे डाल के हम इसे जॉइंट कर देंगे और यहीं पे हम ये रेड वाली ऊन को कट कर देंगे। ये देखिए, अब मैं आपको दिखा दूँ कि ये किस तरह का दिख रहा है। थोड़ा पास से दिखाती हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ आए। तो ये देखिए, अब हम इसमें ना देखिए, आप खुद भी देखिए, ये अलग ही एकदम ये एप्पल वाली शेप बन गई है। या हार्ट वाली शेप बोलो या एप्पल वाली, वो आपकी जी है, लेकिन ये एप्पल शेप है क्योंकि हार्ट शेप नीचे से एकदम मिली हुई होती है, लेकिन ये हार्ट शेप है। अब हम इसमें ना ये ग्रीन वाली ऊन को यूज़ करेंगे। देखिए, ये तो हम यहीं पे काट देंगे। ये किसी भी, जैसे ये वाला आप ये देखेंगे, देखिए ये वाली एक शेप हो गई है। जैसे ये हमने यहाँ पे ना ज्वाइन किया है, इसे आगे ये बीच में यहाँ पे डालेंगे और ये ग्रीन वाली ऊन को हम पहले नॉट लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से नॉट लगा लेंगे, एक चेन लेंगे, ये देखिए एक चेन ली, ये दो, ये तीन, चार, पाँच, देखिए पांच चेन हो गई। फिर हम फर्स्ट वाले देखिए ये एक चेन छोड़ के जो चेन शुरू हुई थी ना उसी में डाल के इस तरह से ये दो बार फंदे crochet के ऊपर लेंगे, इसमें डालेंगे और ये देखिए ये दो दो करके ये दो बार निकाल देंगे एक crochet के ऊपर ही। देखिए इस तरह से हम तीनों को निकाल देंगे, ठीक है। फिर ये हम यहाँ पे ना दो बार लेंगे। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और ये यहीं पे डाल के इसे तीसरी वाली चैन में ऐसे निकाल देंगे। अब हम इसी में डाल के इस तरह से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर यहीं पे डालेंगे एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे, सॉरी एक हाफ डबल क्रोशिया और फिर एक सिंपल क्रोशिया। ये देखिए तो ये एक हमारी है ना छोटी सी पत्ती बन गई है। अब हमने जो फर्स्ट वाली चैन बनाई थी उसमें डाल लेंगे और इसे निकाल लेंगे। अब हम यहाँ पे एक दो तीन चार, चार चैन बनाएंगे और देखिए इस तरह से फर्स्ट वाली चैन में डाल के निकालेंगे, फिर इससे अगले वाली चैन में डालेंगे, ऐसे ही निकाल देंगे, फिर इससे आगे वाली चैन में डाल के ऐसे ही निकाल देंगे और जहाँ से हमने ये शुरू किया था वहाँ पे भी डाल के इसे और ऐसे ही निकाल देंगे। अब हमने जहाँ से ये शुरू किया था वहाँ पे डाल के ऐसे ही निकालेंगे और इसे यहीं पे कट कर देंगे। तो ये देखिए हमारा एक पत्ता और डंठल बनके तैयार हो गया है। ऐसे ही हम देखिए आगे वाले को ये छोड़ देंगे और इससे जो आगे वाला है यानी कि जो हमारा नीचे ये ग्रीन वाला बना है ना, इसी के ऊपर हम यहाँ पे ये डंठल बनाएंगे। ये डंठल और पत्ती जैसे मैंने बताई है वैसे ही बना लेंगे। ऐसे ही यहाँ पे इसमें इसमें सब पे बना के फिर दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए हमारा फाइनली है ना ये एप्पल वाला थालपोश बनके पूरा तैयार हो गया है। और ये देखिए ये रेड कलर इसमें एकदम शाइनिंग आती है, इसलिए ये पता नहीं कैसा दिखता है, लेकिन ये देखिए थोड़ा पास से देख लीजिए एकदम ये आप जब इतना देखेंगे ना तो आराम से समझ आएगा कि एप्पल है। और ये देखिए इसकी छोटी सी पत्ती और ये डंठल, ये देखिए एकदम है ना आसान सा और प्यारा सा, बनाने में भी कितना आसान है। और ये देखिए बनके भी बहुत सुंदर लगता है। तो आप थोड़ा सा पास से देखेंगे तो आपको है ना समझ आएगा कि ये कितना सुंदर और प्यारा बनके ना पूरा तैयार हुआ है। तो ये देखिए आपको कैसा लगा है ये बनने के बाद, मुझे ये बहुत सुंदर और काफ़ी प्यारा लगा है।
आपको ये कैसा लगा मुझे एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए मिलते हैं अब एक नई वीडियो के साथ। और मैं बता दूं, मैं ना एक पूरी सीरीज़ बना रही हूँ ये वाइट और ग्रीन वाइट की, जिसमें मैं ना अलग अलग थालपोश बना रही हूँ। तो ये वाला थालपोश भी मैंने अभी दो दिन पहले ही डाला है, ये भी मैंने ना डाल चुकी हूँ। तो अगर आपको ये भी पसंद आ रहे हैं तो मैं इनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में दे दूँगी, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। वैसे मैंने और भी बहुत सारे थालपोश बनाए हैं, लेकिन ये पूरी सीरीज़ में है ना सिर्फ वाइट ये तीन ही कलर से बना रही हूँ, और उसका कारण क्या है वो मैं आपको आगे बताऊँगी। तो चलिए ना, ये इसी तरह से अगर आपको ये भी पसंद आ रहे हो तो मुझे बता देना, मैं उनका लिंक दे दूँगी, नहीं तो है ना आप मेरे चैनल पे जाके देखेंगे तो वो मिल ही जाएंगे। Bye everyone and thanks for watching.